हेलो तो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब अच्छे से होंगे और मैं भी बिल्कुल अच्छे से हूं। तो देखिए आ गया है सर्दी का मौसम और सर्दी में जब कभी कहीं कभी आना जाना पड़ जाए, यानी कि नानी के घर या फिर किसी और के घर जाना पड़ जाए, तो हमें बड़ी परेशानी होती है। जब बच्चे हमारे साथ होते हैं या फिर हस्बैंड हमारे साथ होते हैं तो होता क्या है कि उनके जो कपड़े हैं वो हर बार मिसिंग हो जाते हैं। हम चाहे जितना भी इसको जचा के रख के जाएँ कपड़ों को, लेकिन हम देखते हैं कि थोड़ी देर बाद में हमारा जो सूटकेस है या बैग है उसको पूरा उथल पुथल करने में देर नहीं लगाते हैं। तो वो ऐसा ना करें, इसके लिए आप क्या कर सकते हैं वो आज आप वीडियो में देखने वाले हैं। तो ये देखिए बैग को उथल पुथल करने वाले या फिर घर को भी पूरा डेकोरेशन से बाहर कर देते हैं, ये सबसे पहले आते हैं सॉक्स। सॉक्स जो हैं वो हमारी अक्सर ऐसी देखी जाती हैं कि सुबह सुबह का टाइम हो या फिर हम कहीं पर गए हुए हों तो बच्चे हों या फिर बड़े हों, उनकी सॉक्स जो है वो हमेशा ही पंगा करती है। एक मिल जाएगी तो दूसरी नहीं मिलेगी और दूसरी मिल जाएगी तो पहले वाली मिसिंग हो चुकी होती है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इस टाइप से इसको फोल्ड करके रखिए, फिर चाहे आप बैग में रखिए चाहे शूज़ रैक में रखिए, और आप देखेंगे कि बहुत सारी सॉक्स जो है आपकी एक साथ आप रख सकते हैं और बिल्कुल भी इधर से उधर नहीं होंगी। चाहे आप जितना भी बैग को इधर उधर कर लीजिए या फिर जैसे भी कर लीजिए, ये बिल्कुल एकदम साथ के साथ में रहेंगी। तो हमने कैसे किया था ये आप देख लीजिए, दोनों सॉक्स को ऊपर नीचे रखा, एक को थोड़ा सा स्पेस देते हुए तीन इंच नीचे रख लिया और उसके बाद इसको इस टाइप से फोल्ड कर दिया। और हाँ, फोल्ड करने का तरीका जिन लोगों को लग रहा है कि कैसे होगा कैसे नहीं होगा, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप साथ के साथ में एक बार करके देख लीजिए फोल्डिंग। और जैसे ही आप फोल्डिंग करके देखेंगे तो कभी भी ज़िंदगी में आपको दोबारा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। और ये देखिए इस टाइप से हम बनियान को भी कर सकते हैं फोल्ड, बिल्कुल सेम उसी प्रोसेस के साथ इसको भी कर रहे हैं जैसे हमने सॉक्स को किया था। और ये जो छोटे छोटे तरीके हैं ये हमारे घर को बहुत अच्छा रखते हैं और हमारा जो सुबह सुबह का काम होता है जल्दी जल्दी में कि हमारा ये कपड़ा नहीं मिला है, हमारा ये कहाँ पे है, तो उन सब चीज़ों से आप छुटकारा पा सकते हैं। तो ये देखिए अंडरवेयर को भी हम इसी टाइप से पैक करेंगे। और इससे भी अच्छी बात पता है आपको क्या हो सकता है कि इसी एक फोल्डिंग में आप इन तीनों चीज़ों को सेव करके रख सकते हैं और बिल्कुल ये परफेक्ट तरीके से आपको मिलेगी। अगर आप चाहें तो इसमें हैंकी भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हर जितनी भी चीज़ें हमने बनाई उसमें हर में पॉकेट से बन गए हैं। ये देखिए बनियान की पॉकेट में आपको दिखा देती हूँ। ये जो पॉकेट बनियान में है ये सॉक्स में भी है, अंडरवेयर में भी है। आप जैसे चाहे वैसे इनको यूज कर सकते हैं और एक ही पॉकेट में आप तीन से चार चीज़ें रख सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और पसंद आई है तो आप ज़रूर से अप्लाई कीजिएगा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली हैं आप सबके लिए। तो ये देखिए जितने भी पॉकेट हैं इसमें आप जितना चाहें उतना सामान रख सकते हैं। Thank you for watching.